एक नए टॉपिक में आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। गाइज अगर आप भी फेसबुक क्रिएटर हैं और फेसबुक पर वीडियोस बना रहे हैं, that means कि आपको ये बात बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए कि फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है। अगर आज आप ये सारी चीज़ें जान लोगे तो शायद मैं आप लोगों को बताऊं कि मिलियंस में व्यूज़ टच कर सकते हो। लोगों ने कुछ ही चंद वक्त में मिलियन क्रॉस कर लिए हैं व्यूज़। ऐसे भी क्यों कर लेते हैं वो लोग, ये उनके स्ट्रैटेजी पर निर्भर है। आप लोग अगर वो स्ट्रेटेजी जान लोगे तो आज आप भी फेसबुक क्रिएटर के एक महान क्रिएटर बन जाओगे। ऐसी आशा करता हूं कि आप लोग आज इस वीडियो में समझ लोगे। तो टॉपिक को शुरू कर लेते हैं। जो लोग हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लेकर नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दें दोस्तों। और किसी भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के लिए यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर आ जाओ, रेगुलर अपडेट आपको यहीं पर मिल रही है एवरी डे और रोज़ सुबह दस बजे लाइव आप लोगों के लिए आते हैं। आ जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन से उठा लीजिएगा। हम यहाँ पर फेसबुक पर बात कर रहे हैं। फेसबुक पर जो भी क्रिएटर्स वीडियोस बनाते हैं, आप लोगों को ये तो अच्छी तरह से पता है कि आपको अपने पेज पर वीडियो अपलोड करनी है। वीडियो अपलोड करने के लिए भी बहुत सारी चीज़ें हैं। जब आप एक अच्छी वीडियोस क्रिएट कर लेते हैं, एक अच्छा कॉन्सेप्ट तैयार करते हैं, उसकी रिटर्न स्टोरी लिखते हैं, या फिर आप एक टेक क्रिएटर हैं, या इसके अलावा स्पोर्ट क्रिएटर हैं, या एजुकेटेड क्रिएटर हैं, या कोई भी क्रिएटर हैं, एक थीम बनाते हो, क्रिएट करते हो वीडियो को, अबाउट सेक्शन के लिए सारी एडिटिंग रखते हो, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो सब अरेंज करते हो, आपकी फाइनल कट वीडियो एडिट हो गई। अब अपलोड करते टाइम भी आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती है, बस यही समझना है और ये कैसे करना है ये हम आपको बता ही रहे हैं। देखो, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं है। आपको सबसे पहले अपने फेसबुक पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखो, ये मैं फेसबुक अपना ओपन कर लिया है। फेसबुक से ओपन करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है व्हाट्स your mind. अब यहाँ पर जाके आप वीडियो सेलेक्ट करके यहाँ से डाल सकते हो, पर मैं इसका मशवरा बिल्कुल नहीं दूंगा। एक क्रिएटर होने के नाते आपको फेसबुक का अपना एक एप्लीकेशन है जो डाउनलोड कर लेना चाहिए। और यहाँ पर अगर आप फेसबुक स्टूडियो भी लिखते हो, सर्च करते हो, तो वो आपके सामने आ जाएगा। और ये है हमारा मीटा बिजनेस सूट। ये है फेसबुक का एक नया एप्लीकेशन जहां पर आप अपने स्टूडियो को पूरा डैशबोर्ड देख सकते हो। अब यहां पर ये बिल्कुल वैसे काम करता है जैसे वाई टी स्टूडियो करता है। बस इतना समझ लिया आपने। अब आ जाओ, ओपन कर लेते हैं हम। जैसे इसको ओपन करेंगे हमारे सामने कुछ इंटरफेस आ जाता है। ये इंटरफेस हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों का ही है। हमें अपनी वीडियोस को पोस्ट करना है। हम जैसे यहाँ पर नीचे टैप करेंगे, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी आ रहा है you have not share a post last forty three days. हमने कोई भी वीडियो चालीस दिन से ज़्यादा हो गए हमें और हमने पोस्ट नहीं करी, तो हम यहाँ पर क्रिएट पोस्ट करेंगे। जैसे मैं क्रिएट पोस्ट करता हूँ, ऑप्शन पूछ रहा है कि आप अपनी वीडियो इंस्टा और फेसबुक दोनों पर अपलोड करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पर इंस्टाग्राम हटा दूंगा, सिर्फ फेसबुक। जैसे ही मैं आ जाता हूँ फेसबुक पे, तो यहाँ पर मेरा ऊपर पेज का नाम आ गया, मैं यहाँ पर टैप करता हूँ तो वापस से फिर वही सारी चीज़ है। किसी ग्रुप में भी पर्सनल शेयर कर सकते हो यहाँ पर टैप करने के बाद। ये बाद वाला प्रोसेस समझ लेते हैं। हम यहाँ पर सबसे पहले अपनी एक वीडियो उठा लेते हैं। मेरे पास वीडियो है यहाँ पर करीब 15 मिनट की, तो मैंने यहाँ पर एक ये वीडियो उठा ली है। इस वीडियो का यहाँ पर मैं टाइटल देने वाला हूँ। अब मैं टाइटल देने के लिए सबसे पहले अपने यूट्यूब में ही जाता हूँ, क्योंकि ये वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट कर दी है। तो मैं सेम टाइटल रखूँगा ना तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि वहाँ से मैं इस पूरे कॉन्सेप्ट को रेडी कर सकता हूँ, वो भी जल्दी। तो मैं पहले ये देख लेता हूँ कि मैंने इस पर टाइटल क्या डाला है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मैंने यहाँ लिखा है how to make A B C D kids video. तो मैं सिम, सेम चीज़ यहाँ भी लिख दूँगा, how to, how to make A B kids A B C D video, है ना, या फिर कैसे लिखना था, A B C D kids video. तो यहाँ पर मैं ऐसे लिख देता हूँ kids A B C D video, ठीक है। How to make kids A B C D video, animate, animated वाली लिख देते हैं, एनिमेटेड, बस इतना हम लिख देंगे। और इसके बाद मैं अपना जैसे कि चैनल का नाम वगैरह लिखता हूँ वही लिख दूंगा यहाँ पर। और इसके बाद का देखते हैं क्या चीज़ होता है, 2024 के लिए कर देते हैं इसको। बस इतना मैंने यहाँ पर कर दिया। और करने के बाद मैं स्पेस देता हूँ तो हैशटैग का एक ऑप्शन आ जाता है। अगर मैं इसको हैशटैग पर देना चाह रहा हूँ कुछ नहीं तो मैं इसको नॉर्मली ख़त्म कर दूंगा। ये तो हो गई हमारी वीडियो, यहाँ पर पहुँच गई। अब नीचे है इसका कुछ एक्टिविटी। इस एक्टिविटी में आप यहाँ पर लोकेशन ऐड कर सकते हैं, आप अपनी फीलिंग एक्टिविटी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, टैग किसी पीपल को अगर आप करना चाह रहे हो या आपके वीडियो में कोई ऐसा बंदा है जिसको आप टैग करना है तो बेहद ज़रूरी है आप इसको टैग करें। एडिट वाले ऑप्शन पर अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी वीडियो पूरी एडिट वाले पार्ट पर आ जाएगी। यहाँ पर हम उसमें कुछ भी टाइटल लिख सकते हैं, कोई भी वीडियो इसमें ऑडियो पीछे से लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर वो सारी चीज़ें ऐड ऑन करने के लिए हमें मिल जाती है, हम कर देंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही, किसी चीज़ का रिपोर्ट करना है वो भी कर सकते हैं, या हम बैक कर देते हैं। कीप एडिटिंग वाले करके यहाँ पर डिस्कार्ड कर देते हैं इस वीडियो को, और हमने यहाँ पर इसको बैक कर दिया है। बैक करने के बाद नीचे नेक्स्ट का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपकी वीडियोस पब्लिश, अ, करना चाह रहे हैं या सेव करना चाह रहे हैं या शेड्यूल करना चाह रहे हैं। मैं इसको एज इट इज़ पब्लिश करना चाह रहा हूँ तो मैं इसको पब्लिश कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने इसको पब्लिश कर दिया है और पब्लिश करने के बाद यहाँ पर हमारे कुछ मैसेजेस आ गए हैं, शेड्यूल पोस्ट और रिप्लाई मैसेज और इनविटेशन का, जो हमने कंप्लीट नहीं करे हैं, ये हमें एक कंप्लीट करना है। इसको मैं यहाँ से काट भी दूंगा और काटने के बाद मेरा जो कंटेंट है वो अभी पब्लिक हो रहा है। ऊपर यहाँ पर मैं देखूंगा तो शायद इसकी नोटिफिकेशन यहाँ नहीं है, बट ये अभी पब्लिक हो रहा है। तो गाइज वीडियो हमारी पोस्ट हो चुकी है और यहाँ पर अब ये बिल्कुल रेडी है कि इस पर अच्छे व्यूज़ आएँ और हमने इसका टाइटल लिखा हुआ है, कुछ और हैशटैग्स हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, इसका थंबनेल ऐड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको इसी बिजनेस सूट में मिल जाएगा और ये एप्लीकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट आप सब लोगों के लिए प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। जाकर आप इसको डाउनलोड करें एंड अपने Facebook पर वीडियोज़ पोस्ट करें।